नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। देखिए, बिहार एनडीए में कुछ खटपट चलने की बात चल रही थी और chirag paswan और उनके चाचा pashupati paras के बीच जो लड़ाई है वो थम नहीं रही थी। इस बीच जो है pashupati paras से BJP के प्रदेश अध्यक्ष जो है बिहार में Dilip Jaiswal, वो मुलाकात करने के लिए राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के कार्यालय में पहुंच गए। pashupati paras ने उन्हें जो है गुलदस्ता देकर के भेंट किया है गुलदस्ता, और उन्हें बधाई दी है प्रदेश अध्यक्ष बनने की। लेकिन इस तस्वीर के आने के बाद जो है जो राजनीति में गहमा-गहमी बनी हुई थी वो और भी बढ़ गई है, क्योंकि एनडीए का हिस्सा नहीं बताया जा रहा था pashupati paras को। chirag paswan कह रहे थे कि pashupati paras जो हैं वो एनडीए का हिस्सा नहीं है, लेकिन इस बीच जो है BJP की तरफ से यह पहल की गई है और बिहार प्रदेश अध्यक्ष जो हैं BJP के Dilip Jaiswal, वो pashupati paras से मुलाकात करने पहुंचे और इस मुलाकात के बाद जो है राजनीतिक सरगर्मी भी बढ़ गई है और कहा जा रहा है कि pashupati paras को कुछ अच्छा, मतलब BJP कुछ इनाम देने वाली है। बीच में चर्चा थी कि pashupati paras जो हैं वो राज्यपाल बनाए जा सकते हैं, लेकिन इस चर्चा पर विराम लग गया था और उसके बाद जो है chirag paswan की तरफ से यह बयान आने लगा था pashupati paras के खिलाफ। उनकी पार्टी के लोग बोल रहे थे, खुद chirag paswan भी बोलते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन इसी बीच जो है अब pashupati paras से जब भाजपा की ओर से ये कदम बढ़ाया गया है, मुलाकात की गई है प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से, तो ये चर्चा का विषय बना हुआ है कि आखिर pashupati paras के लिए क्या कुछ BJP करने वाली है, कुछ बड़ा करेगी या फिर कहीं फिर से जो है राज्यपाल बनाने की बात चल सकती है, या आगे बिहार विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उसके लिए कुछ रणनीति बनाई जाएगी जिसमें उनका समर्थन भी लिया जाएगा। तो क्या कुछ होगा ये भी देखने वाली बात होगी, लेकिन यह तस्वीर जो है खूब ज्यादा चर्चा में बनी हुई है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।